तो भाई आज फिर से करेंगे Techy Pathshala स्टाइल में एक तगड़ा कंपैरिजन। रिसेंटली लॉन्च हुआ है Motorola Edge 50 Pro और इस भाई साहब का कंपैरिजन होगा OnePlus 12R से। तो अगर प्राइसिंग से स्टार्ट करते हो ना तो OnePlus आपको स्टार्ट वाला वेरिएंट चालीस हजार का मिलता है, ऑफर लगाओगे थर्टी नाइन थाउजेंड तक आ सकता है। और देखो मोटोरोला की प्राइसिंग है ना, आपको मैं दिखा देता हूँ लाइव एक्चुअली फ्लिपकार्ट पे कितनी दिख रही है। फ्लिपकार्ट के पेज पर है हम लोग Motorola Edge 50 Pro। अभी ये फोन का जो बेस वेरिएंट है ना, जो एट जीबी टू फिफ्टी सिक्स के साथ में आता है, उसकी प्राइसिंग थर्टी टू थाउजेंड रुपीज है। पर आपको है ना अभी स्टार्ट में एक वाव ऑफर कह लो या स्पेशल ऑफर कह लो वो मिल रहा है, जिसकी वजह से इसकी प्राइसिंग इफेक्टिव हो जाएगी twenty eight thousand, twenty seven triple nine, जिसमें आपको टू थाउजेंड रुपीज का एच डी एफ सी का कार्ड डिस्काउंट मिल रहा है इंस्टेंट, और फाइव थाउजेंड अबव कुछ बाय करोगे तो वहां पर और इन्होंने माइनस टू थाउजेंड कर दिया, तो जिसकी वजह से अभी के लिए हमको चार हजार का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल रहा है। तो जिसकी बेस प्राइसिंग थर्टी टू से सीधा यहाँ पर आ गई ट्वेंटी सेवन ट्रिपल नाइन पर। पर अभी के लिए मैं कहूंगा ये जो ऑफर है ना शायद से स्पेशल ऑफर है, बाद में शायद से जो माइनस टू थाउजेंड कार्ड वाला छोड़ दोगे तो आपको ये फोन समझ लो थर्टी टू वाला थर्टी थाउजेंड तक मिल सकता है। और कलर की बात करोगे तो वन प्लस में भी आपको दो कलर मिल जाते हैं और मोटोरोला पर आपको टोटल तीन कलर मिल जाते हैं, तो जो जिसकी चॉइस है वो इस हिसाब से देख सकता है। तो अगर इन दोनों में एक चीज तो बहुत ज्यादा डिफरेंस है कि ये जो वन प्लस है आपको ग्लास बैक टाइप में देखने मिलता है, जिसपे फिंगरप्रिंट के स्मजेस भी नहीं आ रहे, और ये कलर मेरा फेवरेट है, ये हैंडमेड design देखने मिलता है। तो यहाँ पर इन दोनों में से ना आपको कौन सा design ज्यादा पसंद है बस एक बार कमेंट बता देना। कैमरा मॉड्यूल अच्छे हैं दोनों के, मेरे हिसाब से पसंद आ रहे हैं मुझे। यहाँ पर भी आपको मेटल फ्रेम मिलता है वन प्लस में, इवन मोटोरोला पर भी मेटल फ्रेम है। ऊपर की तरफ देखोगे तो वन प्लस में ना आपको आईआर ब्लास्टर मिलता है, जो कि मोटो के पास नहीं, बट मोटोरोला के पास टोटल तीन माइक्स आते हैं, एक, दो और तीसरा यहाँ पर है, टोटल तीन माइक है। और नीचे की तरफ देखोगे तो सेम सेटअप मिलता है, जहां पर आपको डुअल सिम कार्ड का सपोर्ट मिलता है। और जब फ्रंट की तरफ देखोगे तो यहाँ पर एक चीज है कि दोनों फोन है ना आपको कर्व डिस्प्ले पे मिलते हैं। वन प्लस पर आपको अलर्ट स्लाइडर भी मिलता है, बट यहाँ पर मोटोरोला पे ऐसा कुछ नहीं है। बट यहाँ पर आपको मोटो जेस्चर मिल जाते हैं, इसी तरीके से ट्विस्ट करोगे तो आपका कैमरा भी ओपन हो सकता है। तो दोनों अपने कुछ प्लस पॉइंट लेकर आते हैं। बाकी कर्व डिस्प्ले में यहाँ पर एक चीज है कि ज्यादा मतलब इन हैंड फीलिंग में अगर पतला पकड़ लो तो वो आपको मोटोरोला देखने मिलेगा, सेवन पॉइंट एट थ्री एम एम है और एट पॉइंट एट एम एम है यहाँ पर वन प्लस। और इवन वजन की भी बात करोगे ना तो यहाँ पर वन प्लस आपको थोड़ा ज्यादा हैवी लगेगा मोटोरोला के मुकाबले, क्योंकि यहाँ पर ये जो वेट है ना लाइट वेट आता है मोटोरोला में। और दोनों के अंदर थ्री पॉइंट फाइव एम के पोर्ट नहीं आते। बट एक चीज है, यहाँ पर जो टाइप सी पोर्ट है ना वन प्लस में वो टू पॉइंट ओ है, बट वहीं पर मोटोरोला में ये टाइप सी थ्री पॉइंट वन आता है। प्लस यहाँ पर आपको एलगाटो सपोर्ट चाहिए वो भी मिल जाता है मोटोरोला में, वन प्लस पे ऐसा कुछ नहीं है। सो लुक एंड फील में भाई आपको कौन सा ज्यादा पसंद है अपने कमेंट जरूर बता देना। मुझे पर्सनली यहाँ पर ये मोटोरोला का design थोड़ा सा प्लस पॉइंट है क्योंकि हल्का है और कंफर्टेबल है। अगर दोनों फोन के अंदर बॉक्स में देखोगे ना जो कवर आता है ना भाई दोनों का ही अच्छा है। अभी देखो परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पर वन प्लस में मिलता है Snapdragon 8 gen 2 और वहीं मोटोरोला पर Snapdragon 7 Gen 3 processor है। अभी अगर ऑन पेपर देखोगे तो डेफिनेटली 8 जेन 2 आपको बहुत पावरफुल मिलता है। जो लोग है ना ज्यादा परफॉर्मेंस के हिसाब से फोन देख रहे हैं, खास करके गेमिंग में कहूंगा, तो उन लोगों के लिए वन प्लस ज्यादा एक अच्छा ऑप्शन होगा। बट ओवरऑल सारा सिनारियो ओवरऑल पैकेजिंग के हिसाब से जो आपको वीडियो के एंड में पूरा वैसे समझ जाएगा, उस हिसाब से आपको मोटोरोला भी काफी ज्यादा प्लस पॉइंट लगने वाला है। देखो रही बात यूएफएस थ्री वन की स्टोरेज है वन प्लस में और यहाँ पर 2.2 की स्टोरेज आती है। बट दोनों को अगर कंपेयर करते हो ना तो जो नंबर का डिफरेंस है ना वो इतना ज्यादा भी देखने नहीं मिलता है। बट ओवरऑल यहाँ पर प्लस पॉइंट जाता है एक बार वन प्लस के पास। बाकी 5500 hundred mAh की बैटरी है वन प्लस में, जो 100 वॉट का सुपर वूक चार्जर लेकर आता है। पर मोटोरोला के अंदर मिलती है आपको 4500 hundred mAh की बैटरी, जो बॉक्स में आपको 120 वॉट का चार्जर मिलता है। इसमें भी दो ऑप्शन है, अगर आप बेस वाला वेरिएंट परचेस करते हो वहां पर आपको 68 वॉट की चार्जिंग मिलेगी, पर अगर आप हायर वेरिएंट लेते हो, ट्वेल्व जीबी वाला वेरिएंट बेसिकली लेते हो, तो वहां पर आपको 125 वॉट की चार्जिंग मिलेगी। प्लस मोटोरोला के अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग भी मिलती है, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन मिलता है। तो थोड़े से जो ये फ्लैगशिप फीचर्स है ना वो आपको मोटोरोला में मिल रहे हैं। और चार्जिंग स्पीड भी देखोगे तो डेफिनेटली 125 वॉट के साथ में आपको मोटोरोला ज्यादा फास्टर चार्जिंग करवा के देगा, अराउंड 22 मिनट के अंदर 100% चार्ज, और जबकि वन प्लस आपको 30 मिनट्स के अंदर 100% चार्ज करवा के देता है। जो भी आपके छोटे मोटे एप्लीकेशन, जो भी एप्लीकेशन आपको बेसिकली प्ले स्टोर में मिलती है ना, इन दोनों फोन्स पर आप अच्छी तरीके से चला सकते हो, कोई इशू नहीं है। जो Snapdragon 7 Gen 3 आता है मोटो के अंदर, वो एकदम मैं कहूंगा यहाँ पर ऑप्टिमाइज्ड है, सारी एप्लीकेशन मस्त स्मूथ और फास्टर चलवा देता है। और 8 जेन 2 डेफिनेटली आपको और फास्टर देखने मिलता है, जिसके अंदर आपकी जो सेम एप्लीकेशन इसके अंदर ओपन हो रही है वो सेम मोटो में भी ओपन होगी। यहाँ पर जब बात आएगी गेमिंग को लेकर तो स्मूथ 90 अनलॉक करके देता है वन प्लस bgmi के अंदर, और स्मूथ 60 अनलॉक करता है मोटोरोला के अंदर। तो अगर 90 एफपीएस अगर देखना चाहोगे ना 12R के अंदर तो आपको ऑप्शन तो मिलता है, बट उसके अंदर है ना सॉफ्टवेयर ग्लिच बहुत ज्यादा है। जब आप भले 90 एफपीएस का लगा के खेलोगे गेमिंग, लेकिन जो डिस्प्ले पे रिफ्रेश रेट आ रही होगी ना वो 60 की होती है, भले आपने 90 का ऑन करके रखा होगा। और ये टेक्निकली हम लोगों ने एक्चुअली चेक भी करके देखा था, तो वहां पर ये सॉफ्टवेयर बग कह लो ये देखने मिल रहा था। पर यहाँ पर अगर 60 की बात करोगे दोनों फोन को लेकर, तो भाई यहाँ पर एक चीज है, दोनों फोन 60 की अच्छी खासी गेमिंग आपको करवा देते हैं। बाकी बाईपास चार्जिंग दोनों के अंदर नहीं है। हीटिंग की भी बात करोगे लॉन्ग सेशन में तो वन प्लस पता नहीं क्यों थोड़ा सा हीट हो जाता है, मेरे हिसाब से पीछे जो ग्लास बैक है उस वजह से। पर जो ये मटेरियल मोटोरोला में है वहां पर हमको हीटिंग उतनी मेजर कोई प्रॉब्लम देखने नहीं मिलती। तो यहाँ पर आप दोनों के अंदर मैं कहूंगा 60 अच्छी तरीके से बेसिकली कर सकते हो। मतलब अगर आपका एक क्वेश्चन होगा कि भाई मुझे थोड़ी सी हैवी गेमिंग करनी है तो मैं क्या करूं, वहां पर एक बात तो सिंपल है कि हाँ वन प्लस नाइनटी तो देता है, बट वही वाली ग्लिच देखने मिलती है। बाकी अगर कनेक्टिविटी में देखोगे तो एक फाइव जी बैंड आपको मोटो में ज्यादा मिलता है, ब्लूटूथ भी आपको लेटेस्ट मिलता है, उसके बाद में एनएफसी वैसे दोनों में आता है। और एक और चीज ज्यादा अच्छी है मोटो में कि I P sixty eight मिलता है, तो आपका पूरा फोन पानी में जाने के बाद में भी खराब नहीं होगा। और वन प्लस में आपको I P sixty four मिलता है, तो डेफिनेटली आपको I P sixty eight ज्यादा बेटर रहेगा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखोगे दोनों के अंदर आता है, बट वन प्लस में थोड़ा सा ऊपर की तरफ देखने मिलता है, जो पोजिशनिंग है ना फिंगरप्रिंट की वो थोड़ी सी ऊपर है। देखो यहाँ पर वन प्लस में आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, वहीं पर मोटोरोला में आपको पी ओलेड डिस्प्ले मिलता है। बेसिकली दोनों के कलर्स एकदम मस्त आते हैं। और वहीं वन प्लस पे है ना 4500 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है और मोटोरोला में 2000 निट्स की। बट एक बात बोलूंगा, इंडोर में आउटडोर में जहां कहीं भी यूज किया है दोनों की सेम लेवल ब्राइटनेस रख लो या 50% ब्राइटनेस रख लो, दोनों ही डिस्प्ले अच्छी खासी ब्राइटर देखने मिलती है। लेकिन दोनों को साइड बाय साइड जब रख के देखा मैंने, कुछ सिनेरियो में मोटोरोला की डिस्प्ले मतलब थोड़ी सी ज्यादा ही ब्राइटनेस देखने मिली। बाकी अगर youtube पे कंटेंट प्ले करना चाहते हो तो एचडीआर का 4K 60 FPS में आप कंटेंट प्ले कर सकते हो। दोनों की जो डिस्प्ले की कैलिब्रेशन है ना वन प्लस में आपको थोड़े से कलर्स है ना सैचुरेट देखने मिलते हैं, मतलब लाल है ना कुछ ज्यादा ही लाल देखने मिलता है, जो कि उतना लाल होता भी नहीं है, क्योंकि जो मोटोरोला पे जो डिस्प्ले है ना वो पैंटोन कलर ग्रेड डिस्प्ले है, जहां पर जो कलर जितना एक्यूरेट है उतना ही आपको देखने मिलेगा, कोई ज्यादा बढ़ा के चढ़ा के ऐसा कुछ नहीं है। तो बेसिकली जितने ज्यादा नेचुरल, जितने ज्यादा ट्रू कलर्स है ना वो आपको मोटोरोला में देखने मिलते हैं। बाकी अपना चॉइस होता है भाई, यहाँ पर ये भी है वो भी है, आपके ऊपर वो सारी बात निकल कर आती है। और जब बात करोगे स्पीकर्स को लेकर तो दोनों के अंदर डुअल स्टीरियो स्पीकर आते हैं और साथ में डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने मिलता है। दोनों का साउंड एक्सपीरियंस अगर आप साइड बाय साइड देखते हो एक एक करके तो दोनों का ही ब्लास्टर देखने मिलता है। तो अगर जो वोकल्स है ना उसकी लाउडनेस देखोगे ना तो आपको मोटोरोला में देखने मिलेगी, पर वन प्लस पर आपको लाउडनेस थोड़ी सी कम है, थोड़ा सा हल्का कहूंगा बेस ज्यादा देखने मिलता है। दोनों ही एंड्रॉइड 14 के साथ में आते हैं, बट वन प्लस के अंदर ऑक्सीजन ओएस 14 है और मोटोरोला के अंदर नया हेलो यूआई है। और उसी के बाद में दोनों में तीन साल का ओएस और चार साल की सिक्योरिटी अपडेट्स मिल जाती है। एक चीज है यहाँ पर दोनों ही वैसे यूआई आपको क्लीन देखने मिलते हैं, मतलब आपको प्री लोडेड एप्लीकेशन ऐसे कोई भर के नहीं आती जब फर्स्ट टाइम आप ऐप ओपन करते हो। वन प्लस और इवन अपना मोटोरोला दोनों के अंदर आपको गूगल की प्री लोडेड एप्लीकेशन मिल जाती है। रही बात हैप्टिक्स को लेकर, वन प्लस पे आपको थोड़ा सा प्लस पॉइंट मिलता है, मोटोरोला में भी आपको कहीं कहीं अच्छे खासे हैप्टिक्स देखने मिल जाते हैं। पर यहाँ पर इनका जो मोटो सिक्योर एप्लीकेशन है, मोटो कनेक्ट है, बेसिकली आप अपना पूरा का पूरा फोन है ना लैपटॉप में, विंडोज लैपटॉप में आराम से इजीली सीमलेस कनेक्ट कर सकते हो। और अपने ही फोन का एज अ वेब कैमरा बनाना है ना इसको, मतलब इसी का ही जो मेन कैमरा है ना इसी को आप एज अ वेब कैम बना सकते हो मोर डिटेल क्लैरिटी के साथ में। फिर आपको यहाँ पर फैमिली स्पेस मिलता है जो बेसिकली बच्चे लोग के लिए काफी ज्यादा एक ऑप्शन बेस्ट हो जाता है, कितनी एप्लीकेशन देनी है आपको चलाने के लिए और कितने देर चलाने देनी है। प्लस आपको थिंक शील्ड की प्रोटेक्शन मिल जाती है मोटोरोला के अंदर, हार्डवेयर लेवल की जो सिक्योरिटी बेसिकली मिलती है। वन प्लस में आपको वो चीज नहीं है। एनिमेशन वगैरह देखो दोनों के अंदर अच्छे आते हैं। अभी इवन अपडेट के बाद में ना ऐसा हुआ है कि मोटोरोला में आपको जो यूआई मिलता है ना, जब आप कंट्रोल सेंटर डाउन करते हो तो आपको पहले इस तरीके का देखने मिलता था, बट अभी कुछ आपको एक और नया यूआई देखने मिलता है जहां पर आपको थोड़े से आइकन्स अलग देखने मिलते हैं। तो दोनों आप अपनी चॉइस के हिसाब से रख सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे। तो सॉफ्टवेयर में दोनों ही अपना प्लस पॉइंट लेकर आते हैं, बट विंडोज के साथ में और अगर डेली प्रोडक्टिविटी के हिसाब से देखोगे ना तो मोटोरोला का सॉफ्टवेयर और इवन उसकी जो पीसी कनेक्टिविटी है उसके साथ में ज्यादा अच्छा काम करता हुआ नजर आएगा। बेसिकली प्रोफेशनल्स को और ज्यादा अच्छी तरीके से टारगेट करेगा। कैमरा के नंबर्स देखोगे तो डेफिनेटली यहाँ पर मोटोरोला के नंबर्स आपको ज्यादा अच्छे देखने मिलेंगे, क्योंकि थर्टीन एमपी का अल्ट्रा वाइड है, जबकि वन प्लस में एट एमपी अल्ट्रा वाइड मिलता है। दोनों मेन फिफ्टी मेगापिक्सल के ओएस कैमरा के साथ में आते हैं। बट मोटोरोला में आपको टेन एमपी का थ्री एक्स का टेलीफोटो लेंस देखने मिलता है, जबकि वन प्लस में आपको टू एमपी का मैक्रो देखने मिलता है। और सेल्फी भी सिक्सटीन मेगापिक्सल के साथ में है वन प्लस पे, जबकि मोटोरोला फिफ्टी मेगापिक्सल के साथ में आती है। दोनों के अगर फोटो सैंपल देखोगे, देखो ह्यूमन सब्जेक्ट की फोटोज हो गई, अगर अपना पोर्ट्रेट्स हो गया, तो जो मोटोरोला में प्रोसेसिंग के बाद में जो आउटपुट आता है ना वो ज्यादा क्लीन लगता है, क्योंकि यहाँ पर जो स्किन टोन है प्रॉपर नेचुरल होती है, बहुत लोगों को एकदम एक्यूरेट एकदम प्रॉपर लगने वाली है। और एक चीज और ध्यान देना, यहाँ पर आप चालीस हजार पे कर रहे हो कैमरा के लिए, जबकि मोटोरोला में आप एक्चुअली ट्वेंटी एट थाउजेंड के अराउंड पे करोगे ऑफर के साथ में। तो उस हिसाब से आपको ज्यादा बेटर कैमरा और ज्यादा डिटेल कैमरा, ज्यादा डिटेलिंग जब देखोगे किसी ऑब्जेक्ट पे जूम करके, शेडोज वगैरह में, कॉन्ट्रास्ट में, कलर्स में, तो आपको मोटोरोला की दस में से आठ से सात फोटो पसंद आने वाली है। और रही बात सेल्फीज में भी, यहाँ पर आपको ज्यादा प्लस पॉइंट मिलता है। और एक और अच्छा प्लस पॉइंट है, जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग पे जाओगे ना तो मोटोरोला आपको four K thirty front and back में शूट करने का मौका देता है, जबकि वन प्लस आपको फ्रंट में ten eighty p thirty F S पे लॉक कर देता है। और मोटोरोला के पास है ना एक और प्लस पॉइंट है, जब आप है ना वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो फोर के थर्टी में भी, तो आप रिकॉर्डिंग के बीच में ही लेंस पे स्विच कर सकते हो, ultra wide one X two X, यहाँ पर आप डेडिकेट एकदम मस्त में स्विच कर पाओगे। और जब फोटोज खींचते हो ना आपको ultra wide one X two X मिलता है दोनों में, बट आपको वन प्लस में ना फाइव एक्स का जूम मिलता है और जबकि थ्री एक्स का ऑप्टिकल जूम आपको मिलता है मोटोरोला के अंदर। तो यहाँ पर जितनी भी आपने फोटो सैंपल देखे, सेल्फीज देखी, पोर्ट्रेट देखे, human subject, outdoor scenario, architecture वगैरह जो भी आपने सब देखा है ना, मोस्ट ऑफ सारी फोटोज में आपको डिटेलिंग के हिसाब से, कलर एक्यूरेसी के हिसाब से और प्राइसिंग के हिसाब से अगर देखोगे तो मोटोरोला की फोटोज पे आपको ज्यादा नंबर्स देखने मिलेंगे। तो देखो ऑलमोस्ट पूरा फाइनल कंक्लूजन देखोगे ना तो फोर्टी थाउजेंड वर्सेस थर्टी थाउजेंड के अंदर एक चीज है जो आपको दस हजार का गैप देखने मिल रहा है। उसमें आपको जैसे I P sixty eight हो गया, उसमें अगर आपको बेटर कैमरा हो गया, बेटर ऑप्टिमाइजेशन हो गई, बेटर यूआई हो गया और इवन जो सॉफ्टवेयर के साथ में कनेक्टिविटी वाली बात हो गई, तो वहां पर है ना आपको वन प्लस से ज्यादा बेटर फीचर्स कम प्राइस में मोटोरोला पे देखने मिल रहा है। और मोटोरोला ने इस बार ये डिवाइस में काफी ज्यादा अच्छा काम किया है और यस यहाँ पर ये रिकमेंडेड बनता है, आप लोग देख सकते हो। बाकी जितना भी और डिटेलिंग थी, जितना हम लोग ऐड कर सकते थे, वो सारी बातें मैंने बता दी है। और अगर आपको मोटोरोला का कंपैरिजन किसी और फोन के साथ भी देखना है, क्योंकि यहाँ पर ये आपकी डिमांड पर वीडियो मैंने रेडी करी है, तो और कोई फोन होगा कमेंट करके जरूर बता देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए टेक केयर, बाय।